नमस्कार दोस्तों, आपका iTRACK Solutions की तरफ से minitab के नए ट्रेनिंग वर्जन्स में आपका स्वागत है। आज हम एक टूल के बारे में जानेंगे जिसका नाम है boxplot. Boxplot एक ऐसा टूल है जिसमें आप सिंगल वेरिएबल डेटा टाइप के बीच के वेरिएशन को बड़े आसानी से ग्राफिकल वे में अंडरस्टैंड कर सकते हैं और उनके बीच के वेरिएशन को फिगर आउट कर सकते हैं। जैसे आप देख पा रहे हैं, आज हमने एक लोकल मार्केट से प्याज बेचने वाले वेंडर का डेली प्राइस रेट निकाला है। पिछले 100 हफ्तों का डेटा है ये। आज अब हम ये डेटा उठाएँगे और minitab में पेस्ट करके आइडेंटिफाई करेंगे कि ये 100 हफ्तों में प्राइस कितना वेरी हुआ। जैसे हमने डेटा पेस्ट किया, अब हम ग्राफ पे क्लिक करेंगे और हम boxplot पे क्लिक करेंगे। Boxplot पे आज हम सिंगल वेरिएबल बना रहे हैं तो हम सिर्फ सिंपल डेटा पे क्लिक करेंगे। वैसे चार अलग तरीके के हैं। अब हम price on off on off onions में क्लिक करेंगे तो डेटा अब हमने सेलेक्ट कर लिया है। डेटा व्यूअर में जाके मीडियन सिंबल सेलेक्ट करेंगे और ओके क्लिक करेंगे, फिर ओके क्लिक करेंगे और ये हमारा boxplot single variable data graphical presentation बनके तैयार हो गया। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ये ग्राफ बड़ा ही सिंपल और मनो-, अ, रोमांचक है। इस ग्राफ में आप जहां पे भी हमने एरो रखा है वहां पर एक छोटा सा कॉल आउट निकल के आया है जिसमें Q1 मीडियन और Q3 लिखा हुआ है। Q1 का मतलब हुआ बॉटम क्वार्टाइल या ट्वेंटी फिफ्थ परसेंटाइल जिसको कहते हैं। <coughs> इसका मतलब ये हुआ कि 100 में से 25 बार चार रुपए तिरपन पैसे का प्याज रहा है। अब जैसे ही हम बीच की लाइन पे जाते हैं इसको हम मीडियन कहते हैं, यानी कि फिफ्टियथ परसेंटाइल। इसमें आप, इसमें हम ये समझ पा रहे हैं कि 50% या 50 बार, 100 में से 50 बार छह रुपए छियालीस पैसे का आपको प्याज मि-, मिल रहा था। और अब हम पहुंच जाते हैं सेवेंटी फिफ्थ परसेंटाइल या जिसको Q3 कहते हैं। कॉल आउट, अ, जैसे Q3 का आप देख पा रहे हैं 9.66, मतलब पिछहत्तर प्रतिशत बार या पिछहत्तर, सौ में से पिछहत्तर बार आपका, अ, ऑनियन का रेट नौ रुपए छाछठ पैसे का हुआ है। इसके ऊपर Q4 या एक्चुअली ये जो एरिया है ये अदर साइड्स ऑफ एरिया है, इसको हम, अ, आउटलायर्स भी कहते हैं। अ, आउटलायर्स का मतलब ये हुआ कि ये डेटा ऐसा है जो बड़ा यूनिक है, ये हर बार नहीं प्रेजेंट हुआ, एक बार प्रेजेंट हुआ है। अ, तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं आउटलायर्स की अब एक अपनी, अ, अलग पहचान है। इनको डिटेल में समझने के लिए हम अगले वीडियो में इस बारे में बात करेंगे। अ, अगले वीडियो में हम minitab, अ, minitab में boxplot में मल्टीपल वेरिएबल डेटा को भी समझने की कोशिश करेंगे। ऐसे और रोमांचक वीडियोस को, अ, देखने के लिए, सब्सक्राइब करने के लिए और सीखने के लिए, अ, आप iTRAK Solutions के वीडियोस को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और अगर आपको कोई भी डाउट हो तो कमेंट्स में ज़रूर हमसे पूछें, हम आपके हर डाउट को क्लियर करने की कोशिश करेंगे। Thank you so much, have a wonderful day.